हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में जो हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट का सेकंड पार्ट पढ़ने वाले हैं। हमने फर्स्ट पार्ट में बस बेसिक पढ़ा था कि हमने स्टार्ट ही किया फाइनेंशियल मैनेजमेंट की वीडियो, तो हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ा था कि फाइनेंस क्या होता है, बस फाइनेंस के दो टॉपिक पढ़े थे कि फाइनेंस क्या होता है और उसको कहाँ कहाँ हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। वो सिंपल टॉपिक है और वो काफी मेन भी टॉपिक है। अगर आप उन टॉपिक को नहीं समझ पाओगे तो ये टॉपिक आपको समझ तो आएंगे, बट कुछ बोलोगे कि कुछ टॉपिक रह गया, कि कुछ समझ नहीं आया, इसलिए आप उस वीडियो को भी देख लेना, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओके, तो ये वाली वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो मेन जो चैप्टर का नाम है फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ओके, तो इसका मीनिंग क्या है, तो मीनिंग क्या है मतलब लिख रखा है acquisition of fund at a minimum cost and it utilization with minimum financial risk. तो क्या कह रहा है, एक्विजिशन ऑफ फंड, हमें जो है एक्विजिशन ऑफ फंड, हमें फंड उठाने चाहिए। अब फंड कहाँ से उठाएंगे, जैसे मैंने यहाँ लिख रखा है बैंक एंड शेयर से हमें, या कोई और भी वे हो सकता है, हम वहां से फंड उठाएंगे एट अ मिनिमम कॉस्ट, और जो बाद में उनको इंटरेस्ट देना पड़ेगा उस फंड पे वो हमें कम से कम at optimum cost, okay, optimum मतलब मिनिमम भी कह सकते हो, हम मिनिमम कॉस्ट जहां हमें कम से कम कॉस्ट देना पड़े, and it utilization with minimum financial risk. फिर हम, हमने जब वो पैसे बैंक से कहीं से भी उठाएंगे और उनका ऐसे यूटिलाइज करो, मतलब उनको ऐसे इन्वेस्ट करो कि वहां पे जो है ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट मिले और जो है फाइनेंशियल रिस्क वो कम से कम हो। ओके, तो यहाँ पे लिख रखा है कि फंड उठाना है हिंदी वालों के लिए बैंक या शेयर से, बट लो कॉस्ट पे, जो कॉस्ट है वो लो होना चाहिए, और उस फंड को ऐसी जगह लगाओ जहां से ज्यादा प्रॉफिट मिले। ओके, तो ये हो गया एक पॉइंट। सेकंड पॉइंट है, अरे फर्स्ट पॉइंट था। सेकंड पॉइंट में क्या कर रहा है, it is a concern with a management of fund. इसका क्या मतलब है कि हमारे पास जो फंड है, ओके, जो हमने बैंक या कहीं से भी हमने उठाया है, वो उस फंड का हमें मैनेज करना होता है। उस फंड को मैनेज, मैनेज मीन्स हमें उस फंड को कहाँ लगाए कि हमें वहां से ज्यादा प्रॉफिट मिले। ओके, तो इसी को कहा गया मैनेजमेंट ऑफ फंड। तो इसमें मैंने लिख रखा है हिंदी वालों के लिए, फंड को ऐसे यूज करो कॉस्ट भी कम आए, प्रॉफिट मिले और शेयर होल्डर का वेल्थ मैक्सिमाइजेशन हो। तो शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन आपने ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा जब आप शेयर का टॉपिक पढ़ रहे होंगे। ओके, वहां पे एक टॉपिक था शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, जिसमें आपने डिसीजन पढ़ा होगा कि financial decision, investment decision and dividend decision. तो वही टॉपिक को हम, जो हमने वहां पढ़ा था वो बिल्कुल बेसिक था, उसी को, उसी को एडवांस में इसमें हम पढ़ेंगे। ओके, तो इसमें ये बोला गया है, सेकंड पॉइंट था इसमें कि फंड को ऐसे जगह से उठाओ और कॉस्ट कम से कम आए और प्रॉफिट कम और शेयर होल्डर का वेल्थ मैक्सिमाइजेशन करो। वेल्थ कैसे मैक्सिमाइज होगा कि उनके जो शेयर का प्राइस इंक्रीज करो, ताकि वो हमारे जो, जो भी शेयर है उन पे इन्वेस्ट करने पे, मतलब उनको अच्छा लगे वहां इन्वेस्ट करना, तभी तो हमारा प्रॉफिट होगा, तभी तो हमें पैसे मिलेंगे। तो शेयर होल्डर का जो है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन करना चाहिए कंपनी को।
तो financial management also known as corporate finance. Okay, तो इसी का थर्ड पॉइंट है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट को जो है कॉर्पोरेट फाइनेंस भी कहा जाता है। ओके, तो ये तो हो गया फाइनेंशियल मैनेजमेंट का मीनिंग या डेफिनेशन, कुछ भी बोलो तो ये लिख के आ सकते हो आप तीन पॉइंट। ओके, तो सेकंड जो कुछ सम क्वेश्चन, तो ये इसका पॉइंट नहीं है, ये ऐसे ही है कि आपके एडिशनल नॉलेज के लिए कि some question in front of company, company के सामने कुछ क्वेश्चन उठता है कि how much and what types of asset to acquire, कि हमें जो है कितना असेट्स चाहिए कंपनी में, ओके, कितना असेट्स लेके आना है और कहाँ से वो असेट्स लाने हैं। ओके, तो ये भी डिसीजन लिया जाता है। ओके, तो भी ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट का टॉपिक है कि ऐसे डिसीजन लेने पड़ते हैं कंपनी को। ओके, और सेकंड क्वेश्चन क्या उठता है company, how to raise the capital need to purchase asset. अब हमें असेट परचेस के लिए कहाँ से पैसे आएँगे, तो हम पैसे कहाँ से आ सकते हैं, बैंक से ला सकते हैं, शेयर से इशू करके, या ऑनर जो कैपिटल देगा उससे खरीद के। तो ये सब कुछ डिसीजन होता है जो कंपनी के सामने उठता है, तो कंपनी को इनका डिसीजन लेना पड़ता है। तो ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट डीपली नॉलेज करता है इन सब चीजों का। ओके, और अगर आप कहीं फाइनेंस का जॉब के लिए जाओगे तो यही सब काम आपके यूज होगा उस जॉब में। ओके, कि यही सब डिसीजन लेना होगा आपको। ओके, तो आपको इसका अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। तो गोल्स ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, अब हमने पढ़ लिया फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या होता है। सेकंड टॉपिक क्या है इसका, गोल ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के तीन गोल है। पहला है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। ओके, तो पहला टॉपिक है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, मींस हमें जो है कंपनी जो है अपना जो प्रॉफिट मैक्सिमम करे, मतलब ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाए। ओके, तो ऐसे सेल करे, ऐसा कुछ भी करे कि उसको ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट हो। और जो आगे पढ़ोगे आप जब प्रैक्टिकल करोगे तो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन कैसे पता लगता है, जब आप प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकालते हो तो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन पता लग जाता है उससे, ठीक है। देन सेकंड है मैक्सिमम अर्निंग पर शेयर। तो पर शेयर मीन्स जो शेयर का प्राइस है वो उनकी प्राइस कब बढ़ेगा, जब कंपनी को प्रॉफिट होगा तभी तो उसकी प्राइस इंक्रीज करेगा। तो मैक्स हमें करना चाहिए कि शेयर के प्राइस पे इंक्रीज करना चाहिए और शेयर होल्डर का वेल्थ मैक्सिमाइजेशन के ऊपर भी ध्यान देना चाहिए कि अगर प्राइस बढ़ेंगे, पर प्राइस बढ़ेगा तो शेयर होल्डर का अपने आप ही जो है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन होगा। ओके, तो कंपनी को हमेशा शेयर होल्डर के प्रॉफिट के लिए काम करना चाहिए। अब कुछ कंपनी होते हैं वो सिर्फ जो है ये सबसे मेन है, इन तीनों टॉपिक में जो सबसे मेन है क्या है, वेल्थ मैक्सिमाइजेशन। अब कुछ कंपनियाँ होता है कि अपने प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करते रहते हैं, अपना ही प्रॉफिट बढ़ाते हैं और जो शेयर होल्डर है उनका जो है वो नहीं सोचते कि इनका क्या होगा, कि इनका, इनको कम से कम पैसे देते हैं और अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन रखते हैं। प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन अच्छा तो होता है बट शेयर होल्डर का वेल्थ अगर, अगर आप इंक्रीज ही नहीं करोगे तो शेयर होल्डर क्यों इंटरेस्ट होगा आपके कंपनी में इन्वेस्ट करने को। इसलिए हमें यह भी सोचना चाहिए शेयर होल्डरों का कि इनका वेल्थ हम कैसे मैक्सिमाइजेशन करें।
देन ये तो आपने पढ़ लिया, तो उसी में वेल्थ मैक्सिमाइजेशन को डीपली बताया गया है ताकि आपको और अच्छे से समझ आए। वेल्थ मैक्सिमाइजेशन किसका है? शेयर होल्डर का मैक्सिमाइजेशन करना है, ओके, शेयर होल्डर का, ओके। तो this concept is to improve the value of wealth of the share holder. तो एक कॉन्सेप्ट क्या कर रहा है, हमें जो शेयर होल्डर का जो है वेल्थ, अ, इंप्रूव करना चाहिए, ओके। तो ये पहला पॉइंट हो गया। तो दूसरा पॉइंट में क्या लिख रखा है, is consider both time and risk of the business concept. Time and risk का क्या मतलब है यहाँ पे कि how much time to for earn profit, कि हम जो प्रॉफिट कमा रहे हैं, शेयर होल्ड, शेयर हम किसी का खरीद रहे हैं तो हमें प्रॉफिट मिल रहा है और हमें कितना टाइम मिल रहा है, ओके, कितने टाइम बाद मिल रहा है। तो जैसे मैंने यहाँ एग्जाम्पल लिया है कि हमने एक शेयर खरीदा, शेयर प्राइस लिख रखा है मैंने सौ रुपए का पर शेयर है, आफ्टर टू ईयर उसकी वैल्यू जो है, अ, तेरह सौ होगी पर शेयर, तो तीन सौ जो हमें प्रॉफिट हुआ, हमें दिख रहा है कि हाँ तीन सौ में प्रॉफिट हुआ। तो यहाँ पे मैंने लिख रखा है तीन सौ not a good profit because of time, क्योंकि दो साल बाद, दो साल बाद क्या पता चले कि तीन सौ का जो वैल्यू है वो तीन सौ ना रहा है। जैसे एक रुपए का वैल्यू अभी पहले बहुत हुआ करता था, अब तो है ही नहीं। ऐसे दो साल बाद पता चले कि हमें तीन सौ का वैल्यू बहुत कम हो जाए, ओके, तो हम प्रॉफिट नहीं कह सकते उसको अच्छे से। तो टाइम जो है मैटर करता है इस पे, ओके। तो ये हो गया दो पॉइंट इसके वेल्थ मैक्सिमाइजेशन को डीपली समझाया यहाँ पे, ओके। तो देन नेक्स्ट टॉपिक क्या हमने, two pillars of finance. Two pillars of finance क्या है? अ, पहला है रिस्क एंड रिटर्न। अगर आप कहीं भी फाइनेंस करोगे, फाइनेंस मीन्स पैसे लगाओगे, मनी होता है, मनी को इन्वेस्ट करोगे, ओके, तो आपको जो है रिस्क एंड रिटर्न, ये दो पिलर्स है इसके, ये दोनों तो देखने को ही मिलेंगे। तो when you have invest any place this two thing matter, okay. तो अगर, तो अगर आप कहीं भी इन्वेस्ट करोगे तो वहाँ तो रिस्क तो होगा, क्या पता हमें वहाँ से प्रॉफिट ही ना हो, हमने वहाँ इन्वेस्ट कर दिया। शेयर जब हम खरीदते हैं तो हमें थोड़ी पता होता है कि कंपनी प्रॉफिट में जाएगा या लो में जाएगा, हम तो खरीद लेते हैं, ओके। तो इसमें रिस्क तो है। अग-, अगर कंपनी प्रॉफिट में गया तो वहाँ पे हमें रिटर्न भी अच्छा मिलेगा, और अगर कंपनी लो में गया तो रिटर्न कम मिलेगा। तो यही कहा गया कि आप बचपन से सुनते हुए आए होंगे कि when the risk is higher, okay, when the risk is higher so return is also high. अगर रिस्क ज्यादा होगा तो रिटर्न भी ज्यादा होगा, और when the risk is low return is also low. तो बहुत लोग होते हैं कि रिस्क लेके जो है इन्वेस्ट करते हैं कहीं पे बहुत सारे पैसे, तो वहाँ से अगर उनको फायदा ज्यादा रिस्क लेते हैं और उनको पता है कि अगर रिस्क उनका खत्म हो जाए, अगर रिस्क हो, मतलब ज्यादा रिस्क लिया उन्होंने और वहाँ उनको प्रॉफिट हो जाए तो प्रॉफिट भी उनको हाई होता है, ओके। तो यही पॉइंट लिख रखा है मैंने, तो इसको डायग्राम में बता रखा है मैंने। तो ये है रिटर्न का साइड, ये है रिस्क का साइड। यहाँ बता रखा है कि, अ, नीचे वाला जो पॉइंट है, the high the risk the higher the return. अगर यहाँ पे, अ, जो रिस्क है, ठीक है, रिस्क जो ज्यादा है तो रिटर्न भी क्या हो रहा है यहाँ पे ज्यादा आ रहा है, ओके, तो रिटर्न भी यहाँ पे ज्यादा आ रहा है। और यहाँ पे रिस्क लो है, ओके, यहाँ पे बिल्कुल लो रिस्क है और यहाँ पे रिटर्न भी क्या है, लो मिलेगा, ओके, ओके। तो यही कॉन्सेप्ट था। और इसमें जो पॉजिटिव रिलेशन शो करता है कि रिस्क भी हाई है, जैसे ए हाई और ए हाई, तो ये पॉजिटिव का मतलब होता है कि दोनों जो पॉजिटिव शो करता है, रिस्क भी हाई है और रिटर्न भी हाई है, और रिस्क लो है तो ए भी लो है, तो इस तो पॉजिटिव रिलेशन। ओके, तो ये आपने पढ़ लिया कुछ कॉन्सेप्ट। तो इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में थर्ड पार्ट में और जो बच गए कॉन्सेप्ट उनको समझाएँगे। ओके, तो इसमें मैंने तीन कॉन्सेप्ट समझाए, financial management, goals of finance and two pillars. Okay, तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही।